दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मैंने अपने चैनल के ऊपर एक वीडियो अपलोड किया था और उस वीडियो के अंदर मैंने आपको सिखाया था कि आप किस तरह से अपने क्रेडिट कार्ड का बैलेंस अपने सेविंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वो हमारा पार्ट वन था। अभी हम पार्ट टू के अंदर फिर से देखेंगे कि हम अपने क्रेडिट कार्ड का जो बैलेंस है हम अपने सेविंग अकाउंट के अंदर किस तरह से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली उस लिंक पर क्लिक करके ये देख सकते हैं कि आप किस तरह से अपने क्रेडिट कार्ड का बैलेंस अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो भी ज़ीरो चार्जेस पर। आज के इस वीडियो में भी आपको मैं यही बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से ज़ीरो चार्जेस के ऊपर अपने क्रेडिट कार्ड का बैलेंस अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और इसके बाद यहाँ पार्ट थ्री भी आएगा, पार्ट फोर भी आएगा, पार्ट फाइव भी आएगा। काफ़ी सारे मेथड आपको मैं बताने वाला हूँ कि जिनके ज़रिए आप अपने क्रेडिट कार्ड का जो बैलेंस है उसे आप अपने सेविंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ आप जल्दी से मेरे इस चैनल को Subscribe कर लीजिए। और मेरे चैनल के ऊपर जो ये सब्सक्राइबर हैं बहुत थोड़े से हैं, ये देख के आप चैनल को इग्नोर बिल्कुल भी मत कीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कंटेंट मिलने वाला है। तो प्लीज़ अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो अभी के अभी इसको Subscribe कर लीजिए और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को भी अभी के अभी लाइक एंड शेयर कर दीजिए। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़ अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का बैलेंस अपने सेविंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दो अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। एक आपका अकाउंट पेटीएम के ऊपर होना चाहिए और आपका पेटीएम के ऊपर अकाउंट तो होना ही चाहिए, साथ में आपका जो वॉलेट है पेटीएम का वो भी एक्टिवेट होना चाहिए। एंड सेकंड आपको ज़रूरत होगी एक जोमेटो की एप्लीकेशन की। डोंट वरी, आपको खाना वाना कुछ भी ऑर्डर नहीं करना है, लेकिन हम इन दो एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने क्रेडिट कार्ड का जो बैलेंस है अपने सेविंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे और मैं आपको ये सारा का सारा लाइव दिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको अपना पेटीएम अकाउंट जो है उसको दिखा देता हूं कि अभी जो फिलहाल मेरा जो पेटीएम अकाउंट का जो वॉलेट है उसका जो बैलेंस है वो क्या है। एंड जैसा कि अभी आप दोस्तों देख रहे हैं, मैंने फिलहाल पेटीएम की एप्लीकेशन को ओपन कर दिया है। एंड पेटीएम की एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद चलिए अब हम चलते हैं वॉलेट के अंदर। एंड जैसे ही हम वॉलेट के अंदर आते हैं तो वॉलेट के अंदर आने के बाद एंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं जो मेरा पेटीएम बैलेंस है वो ज़ीरो रुपीज़ मुझे शो कर रहा है। एंड अब आपको सिंपली नेक्स्ट स्टेप में गूगल प्ले स्टोर पे आना है और गूगल प्ले स्टोर पे आने के बाद आपको जोमेटो नाम की जो एप्लीकेशन है, जो कि फूड एप्लीकेशन है, आपको उसे अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ फिलहाल हमने यहाँ पर जोमेटो की जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर लिया है। एंड उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको जोमेटो के ऊपर अपना अकाउंट बनाना है और आपको जो जोमेटो के ऊपर जो भी आप अकाउंट बना रहे हैं आपको सेम उसी नंबर से अकाउंट बनाना है जिस नंबर से आपका पेटीएम अकाउंट बना हुआ है। कुल मिलाकर आपका जो पेटीएम वॉलेट है जिस नंबर से, उसी नंबर से आपको यहाँ जोमेटो के ऊपर भी अपना अकाउंट बना लेना है। एंड उसके बाद यहाँ आपको प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना है। एंड प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको एक पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। एक कार्ड्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक यूपीआई का और एक वॉलेट का ऑप्शन दिया गया है। सिंपली आपको यहाँ वॉलेट वाले ऑप्शन में आना है और वॉलेट वाले ऑप्शन में यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें कि एक पेटीएम वॉलेट का ऑप्शन होगा, एक मोबोक्विक का होगा और एक फ्री चार्ज का होगा। सिंपली यहाँ आपको पेटीएम वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और पेटीएम वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद आपका जो पेटीएम अकाउंट के ऊपर जो वॉलेट है उसे यहाँ पर ऐड कर लेना है अपना नंबर एंटर करके। आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को यहाँ एंटर करके आपको अपने वॉलेट को यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो गाइस अभी जो हमारा सारा का सारा प्रोसेस है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। चलिए अब हम बात करते हैं कि पेमेंट किस तरह से ट्रांसफर करना है। अगर आप पेटीएम के वॉलेट के अंदर डायरेक्ट क्रेडिट कार्ड से अगर पेमेंट ऐड करते हैं तो आपको लगभग 2.35% चार्ज देना होगा, लेकिन अभी इस ट्रिक के जरिए हम यहाँ पर फ्री में अपने पेटीएम वॉलेट के अंदर पेमेंट ट्रांसफर करके आपको दिखाएंगे। एंड सो यहाँ मैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात ये बता दूं कि फिलहाल अभी आप इस ट्रिक के जरिए केवल चार हज़ार रुपये ही अपने क्रेडिट कार्ड से अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पहले इस ट्रिक के जरिए आप दस हज़ार रुपये तक ट्रांसफ़र कर सकते थे महीने के, लेकिन फिलहाल अभी महीने में आप केवल चार हज़ार रुपये तक ही ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे का प्रोसेस फॉलो करते हैं। तो सिंपली यहाँ आपको करना क्या है, जो पेटीएम वाला ऑप्शन है आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है और थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको रिचार्ज वॉलेट का एक ऑप्शन शो होगा। सिंपली आपको रिचार्ज वॉलेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको चार हज़ार रुपये की अमाउंट एंटर कर देनी है। ध्यान रखना है कि आपको यहाँ केवल चार हज़ार रुपये की ही अमाउंट एंटर करनी है, आप चार हज़ार रुपये से ज़्यादा एंटर नहीं कर सकते। हाँ, आप चार हज़ार रुपये से कम एंटर कर सकते हैं। कुल मिलाकर आप मैक्सिमम चार हज़ार रुपये तक ही ऐड कर सकते हैं। तो चलिए फिलहाल यहाँ पर मैं चार हज़ार रुपये एंटर कर देता हूँ और उसके बाद जो आपको प्रोसीड टू ऐड मनी का ऑप्शन शो हो रहा है बॉटम में, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट पेज आपको शो हो रहा है, सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद न्यू पेमेंट ऑप्शन का एक आपको ऑप्शन शो होगा। सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपना जो क्रेडिट कार्ड है उसको ऐड कर लेना है। एंड उसके बाद आपके क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो भी मोबाइल नंबर लगा होगा उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को आपको एंटर करना है और एंटर करने के बाद आपके पेटीएम वॉलेट के अंदर चार हज़ार रुपये इस ट्रिक के जरिए ऐड हो जाएंगे। अब आप इन चार हज़ार रुपये को किसी को भी ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी अदर पेटीएम यूजर को भी ट्रांसफर कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो आप अपने बैंक अकाउंट में भी इन चार हज़ार रुपये को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।